Hello friends, I am Indrajeet and are very welcome my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में संबल कार्ड की बात करेंगे। जिन भी महिलाओं के पास संबल कार्ड है उन महिलाओं को सोलह हज़ार रुपये की राशि है वो मिलती है। कैसे मिलेगी, कब मिलेगी और कैसे इस संबल कार्ड योजना का आप लोग लाभ ले सकते हैं, इससे संबंधित आप लोगों को कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि प्रस्तुति सहायता योजना के तहत सोलह हज़ार रुपये की राशि है वो महिलाओं को मिलती है। कैसे मिलेगी, ओके, इससे संबंधित आप लोगों को कंप्लीट जानकारी दूंगा। उससे पहले आप लोग संबल कार्ड के फ़ायदे जान लीजिए। संबल कार्ड के बहुत सारे बेनिफिट हैं। ओके, अगर आप लोगों ने संबल कार्ड नहीं बनाया तो आज ही इस वेबसाइट पर आकर के ओके संबल कार्ड है वो बना सकते हैं। मुख्यमंत्री प्रस्तुति सहायता योजना के तहत जो प्रसव के समय है वो महिलाओं को दो किस्तों में सोलह हज़ार रुपये की राशि वो दी जाती है। ओके, जो संबल कार्ड है सिर्फ मध्य प्रदेश की महिलाओं के लिए। अगर आप अदर स्टेट की अगर महिला है तो आप ये वीडियो स्किप कर दीजिएगा। आप सबसे पहले इस योजना के फ़ायदे देख लीजिएगा। ओके, यहाँ पर इस संबल कार्ड के बहुत सारे बेनिफिट है। सबसे पहले आप देखेंगे बच्चे के लिए शिक्षा के लिए प्रोत्साहन। ओके, यहाँ पर जो एडमिशन अगर लेना चाहता है ग्रेजुएशन में, आईटीआई में, तो उसका निःशुल्क एडमिशन इस कार्ड के द्वारा हो सकता है। दुर्घटनाग्रस्त लोगों के लिए दो लाख रुपए तक का ओके यहाँ पर बीमा मिलता है। अगर आपके पास ये कार्ड है तो आप लोगों को दो लाख तक का ये बीमा है मिल जाता है। यहाँ पर आप लोगों की जो बिजली बिल है वो भी माफ़ हो जाती है और बेहतर कृषि के लिए आपको उपकरण भी मिलते हैं। अंत्येष्टि सहायता जो आपको प्रदान की जाती है, साथ ही निःशुल्क स्वास्थ्य देखभाल है वो आप लोगों की होती है। अब चलिए फ्रेंड्स, सोलह हज़ार रुपये की राशि कैसे मिलेगी, सबसे पहले इससे संबंधित जानकारी आप लोगों को दे दूं। मुख्यमंत्री प्रस्तुति सहायता योजना के तहत जो गर्भवती महिला है, प्रेग्नेंट लेडी है, उन्हीं महिलाओं को सिर्फ सोलह हज़ार रुपये की राशि मिलती है। ये राशि दो किस्तों में मिलती है। कब मिलेगी, कैसे मिलेगी, हम पूरा जानेंगे। सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे, ओके, कुल जो राशि है वो सोलह हज़ार रुपये की राशि वो मिलेगी।
अब आप लोगों को ओके जो गर्भवती महिला है उस महिला को गर्भावस्था का पंजीयन प्रथम त्रैमास में करवाए जाने पर, यानी कि जो गर्भवती महिला है उसका तीसरा महीना कंप्लीट हो जाता है, उसके लिए आप लोगों को आंगनवाड़ी केंद्र में जाना है। एएनएम के द्वारा आपको टीडी का टीका लगाया जाता है। ओके, ये चेकअप होती है, चार बार चेकअप होती है और इससे आपको mcp card यानी कि मातृ एवं बाल सुरक्षा कार्ड है वो बनाया के जा दिया जाता है। इस मातृ एवं बाल सुरक्षा कार्ड में ओके टीडी के टीके की एंट्री होती है और चार चेकअप होती है। अगर मातृ एवं बाल सुरक्षा कार्ड के द्वारा अगर आपकी एंट्री समय समय पर नहीं होती है तो आपको सोलह हज़ार रुपये की राशि नहीं मिलती है। ओके, तो तिमाही में यानी कि तीसरे महीने में पहला टीका लगाया जाता है, दूसरा टीका है वो चौथे महीने में लगाया जाता है। ये दोनों टीकों की एंट्री अनिवार्य है। चार बार जो एंट्री होती है तब जा कर के आप लोगों को सोलह हज़ार मिलते हैं। देखिए, प्रथम आप गर्भावस्था का पंजीयन करवाएंगे तब जा कर के आपको चार हज़ार रुपये की राशि वो दी जाएगी। द्वितीय किस्त कब मिलती है, यहाँ पर देखिए आप, द्वितीय किस्त आप लोगों को बारह हज़ार रुपये की राशि मिलेगी। अब ये बारह हज़ार रुपये कब मिलते हैं, ओके ये जान लीजिएगा। जब प्रसव होता है, डिलीवरी होती है, उस समय आप लोगों को बारह हज़ार रुपये की राशि मिलेगी। साथ ही साथ जो बच्चे को टीके लगेंगे, ओके जो शिशु है आपका, जिसमें B C G, O P V and L H E P B टीका टीका है वो लगाया जाता है। ये तीन टीके हैं जो हॉस्पिटल में, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में लगाया जाता है। साथ ही साथ जो प्रसव है सिर्फ शासकीय हॉस्पिटल में करवाना अनिवार्य है, तब जाकर के आप लोगों को बारह हज़ार मिलता है। ओके, अगर आप प्राइवेट हॉस्पिटल में प्रसव करवाते हैं तो आप लोगों को बारह हज़ार रुपये की राशि नहीं मिलती है। आप लोगों को सिर्फ गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ही डिलीवरी करवाना अनिवार्य रहेगा, तब जा कर के आप लोगों को ये बारह हज़ार रुपये की राशि मिलती है। ओके, अब ये टीके भी लग चुके हैं, शिशु को टीके लग जाते हैं, तब जा कर के सोलह हज़ार रुपये की राशि आप लोगों को मिलेगी। आप लोगों को mcp card है, आप लोगों को आंगनवाड़ी केंद्र में एएनएम के द्वारा है वो बना के दिया जाता है। सबसे पहले आपको आंगनवाड़ी केंद्र में जाना है और वहाँ पर आप लोगों को पता करना है कि किस दिन टीकाकरण है वो गर्भवती महिलाओं को किया जाता है। ये पता करने के बाद आपको तीसरे महीने में टीकाकरण करवाना है, चौथे महीने में, और जो आपको mcp card है इसमें आपको एंट्री भी करवानी रहेगी। अगर चार बार एंट्री नहीं करवाते हैं तो आपको लाभ नहीं मिलेगा। इसलिए mcp card में आप लोगों को जो चार बार एंट्री करवानी अनिवार्य रहती है।
ओके, और mcp card में आप लोगों को एमसीपी आईडी नंबर है वो भी दी जाती है। अगर आपको एमसीपी आईडी नंबर कैसे निकालना है ये नहीं पता है तो मैंने वीडियो बना दी है, आप उस वीडियो को देख लीजिएगा और एमसीपी आईडी है वो निकालना सीख जाइए। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री प्रस्तुति सहायता योजना के तहत 16000 रुपये की जो राशि है वो मिलती है। इसलिए आप लोगों को सभी के पास, ओके, मध्य प्रदेश की जितनी भी महिलाएं हैं, ओके, यहाँ पर आप लोगों को sambal card है आप लोगों के पास होना अनिवार्य है। sambal card आप बड़ी ही आसानी से घर बैठे बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे, आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी वेबसाइट दे रखी है, आप वेबसाइट पर क्लिक करेंगे और ये sambal card है वो बना सकते हैं। ओके, इसके प्रोसेस जान लीजिएगा। अगर आप लोग sambal card डाउनलोड करना चाहते हैं, अगर आप लोगों का पहले ही बना हुआ है तो हम तीन लाइनों पर क्लिक करेंगे। ओके, यहाँ पर देख सकते हैं तीन लाइनें दिख रही है, यहाँ पर क्लिक करेंगे, एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा हितग्राही विवरण। हितग्राही विवरण वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं अपना 9 अंकों का समग्र आईडी नंबर डालना है और विवरण वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहीं से आप अपना जो sambal card है वो डाउनलोड कर सकते हैं। sambal card बनाने के लिए आप लोगों को अपनी समग्र आईडी नंबर डालना है और परिवार की समग्र आईडी है वो नंबर डालना है। ओके, सबसे पहले आपकी 9 अंकों की समग्र आईडी नंबर डालेंगे और 8 अंकों की फैमिली आईडी नंबर है वो डालेंगे और खोजे वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना। जैसे ही आप खोजे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा सक्सेस का और यहाँ पर देख पाएंगे प्रिय आवेदक आपकी ई के वाई सी की जानकारी प्राप्त हो गई है, परंतु संबल पंजीयन हेतु अपूर्ण है, कृपया अन्य जानकारी प्रविष्ट कर संबल पंजीयन करने के लिए यहाँ पर जानकारी अपनी पूर्ण करें। अगर आपका पहले से ही sambal card बना हुआ है तो यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा कि आपका पहले से ही sambal card बना हुआ है। अगर नहीं बना हुआ है तो आपके पास ये ऑप्शन आएगा। आपको यहाँ पर क्या करना है, ओके वाली बटन पर आपको क्लिक कर देना है। ओके वाले बटन पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी पर्सनल जानकारी जैसे कि आपका नाम, समग्र आईडी, आधार कार्ड नंबर, पिता का नाम, माता का नाम, ये संबंधित सभी जानकारी आपके सामने आ जाएगी। तो आपको ओके देख लीजिएगा। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो अदर ऑप्शन आपके सामने आएंगे। जैसे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आवेदन का प्रकार। आप लोगों को सिंपल क्या करना है, सिर्फ असंगठित श्रमिक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अगर आप किसी अदर कैटेगरी में आते हैं, तेंदुपत्ता, विमुक्त, घुमड़ एवं अर्ध घुमड़ जनजाति में, तो आप क्लिक कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसमें नहीं आते हैं तो सिर्फ आप लोगों को पहले वाले ऑप्शन पर ही क्लिक करना है। ओके, तब जाकर आपका जो फॉर्म है वो वेरीफाई होगा।
अगर आप लोग यहाँ पर कहीं अन्य विकल्प चुन लेंगे तो आपका पंचायत, जनपद पंचायत से आपका जो कार्ड है वो वेरीफाई नहीं किया जाएगा। ओके, तो यहाँ पर सही अगर आपको जल्दी से वेरीफाई करवाना है, ओके, आपका कार्ड है तो तुरंत बनवाना है, तो आपको क्या करना है, पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, असंगठित श्रमिक, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आप लोगों को शिक्षा का स्तर सेलेक्ट करना है। इस वाले ऑप्शन पर आपको क्या करना है, ओके, यहाँ पर आप देख लीजिए आपने कहाँ तक पढ़ाई करी है, दसवीं, बारहवीं, graduation, primary school, eighth class, जितना भी पढ़ा है आप यहाँ पर शिक्षा का स्तर सिलेक्ट करेंगे। ओके, जहाँ तक भी आपने पढ़ाई करी। जैसे ही आप व्यवसाय चुनने वाले ऑप्शन पर आते हैं तो बहुत सारे व्यवसाय आपके सामने आ जाएंगे। अगर आप इन व्यवसाय में किसी एक व्यवसाय पर आते हैं, एक व्यवसाय के लिए पात्र है, तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप एक कृषि है, अगर आप एक कृषि क्षेत्र में कार्य करते हैं तो आप पहला ऑप्शन ही सिलेक्ट करेंगे। कृषि में नियोजित जिसमें सम्मिलित है उद्यमी तथा कृषि प्रसंस्करण, पहला ऑप्शन है आपके सामने, ये पहला ऑप्शन ही आपको सिलेक्ट करना है। अगर आप किसी अदर कैटेगरी में आते हैं, इनमें से आप देख लीजिएगा, तो आप ये सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर नहीं आते हैं और अगर आप एक कृषि है यानी कि आप एक किसान हैं तो पहला ऑप्शन ही आप सिलेक्ट करेंगे। ठीक है, इसके बाद आप देख लीजिएगा अदर ऑप्शन है, क्या आप व्हाट्सएप की सूचना प्राप्त करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर यस करके अपना व्हाट्सएप नंबर है वो डाल देना है। क्या आप एक आयकर दाता है, आपको इस वाले ऑप्शन पर चुनना है और यहाँ पर नो कर देना है। मेरे अथवा मेरे पति पत्नी के पास एक हेक्टेयर से अधिक भूमि है, एक हेक्टेयर से अधिक भूमि है तो हाँ करना है, वरना नो कर दीजिए। इसके बाद क्या आप अपनी पति पत्नी की शासकीय सेवा में आपके कार्यरत है, गवर्नमेंट जॉब है, तो आपको हाँ करना है, वरना नो कर दीजिए। इसके बाद आपको मोबाइल नंबर एंटर करना है, ओके, और नीचे आपको स्क्रॉल करना है और चेक बॉक्स वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रहे तीन चेक बॉक्स, यहाँ पर तीन चेक बॉक्स वाले ऑप्शन पर तीनों पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिए राइट राइट हो जाएगा। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर देख सकते हैं आवेदन संरक्षित करें, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करके यहाँ पर आपके फॉर्म को सबमिट करना है। ओके, तो आरक्षित यहाँ पर आवेदन संरक्षित करे वाले ऑप्शन पर जैसे आप संरक्षित करेंगे, सबमिट करेंगे, तो आपका फॉर्म ही सक्सेसफुल हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैंने संरक्षित करे वाले ऑप्शन पर क्लिक किया है तो यहाँ पर मेरा फॉर्म है वो सक्सेसफुल हो चुका है।
यहाँ पर जो मुझे आवेदन क्रमांक है वो मेरा मिल चुका है। मेरा फॉर्म कहाँ पर गया है, जैसे कि जनपद पंचायत महेश्वर, जहाँ पर भी गया है तो उसका नाम आ जाएगा। यूजर किसके पास गया है उसका नाम आ जाएगा। आप लोगों को ओके कर देना है। ओके, उसके बाद आप हितग्राही डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पर जा कर के अपना स्टेटस है वो चेक कर लीजिएगा कि आपका फॉर्म है, आपने जो फॉर्म फिल किया है संबल कार्ड के लिए, आपका फॉर्म सक्सेसफुल वेरीफाई हुआ है, यानी कि सत्यापन हुआ है या नहीं हुआ है, तो आप चेक करवा सकते हैं। ओके, अगर आपका वेरीफाई नहीं होता है तो आप पंचायत सचिव से बात करके, ओके, उससे बात करके आपके फॉर्म को संबल कार्ड के लिए वेरीफाई करवा सकते हो। फ्रेंड्स, आप इस प्रकार से अपना संबल कार्ड है वो बना सकते हैं और सोलह हज़ार रुपये की राशि हो वो मुख्यमंत्री प्रस्तुति सहायता योजना के तहत है वो ले सकते हैं। मैंने आप लोगों को इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दे दी है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।